नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, आप देख रहे हैं free practice set paper. Exam section में 40 क्वेश्चंस का जो Gk होता है उसमें History भी पूछी जाती है और अधिकतर बच्चे इसका रिवीजन ना करने के कारण एग्जाम में History के क्वेश्चंस गलत करके आते हैं। सपोज आपका ये सेक्शन पूरा याद है, कोई डाउट नहीं है, आप ये क्वेश्चन सेट पेपर सॉल्व करिए। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोरिंग करते हैं तो जाहिर सी बात है एग्जाम में आपके अच्छे नंबर आएंगे। फ्री वीडियो है, पूरा देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर इसकी लिंक शेयर करिएगा। फ्री वीडियो है तो आपके दोस्त ज़रूर देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किस देश ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी? दूसरे विश्व युद्ध में कौन से देश ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर स्पेन ने। द्वितीय विश्व युद्ध में स्पेन ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के रूस के विरुद्ध जो है जर्मनी की सहायता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी शिखर सम्मेलन, जिसको पृथ्वी बचाओ सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं, का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? पृथ्वी शिखर सम्मेलन या पृथ्वी बचाओ सम्मेलन का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है या किसने किया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी UNCED इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन UNCED के द्वारा किया जाता है। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह देश कौन सा है जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया है? वह देश इनमें से कौन सा है जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया है? तो वह देश कौन सा है? तो वह है स्विट्जरलैंड। ऑप्शन नंबर स्विट्जरलैंड इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाया गया था? इनमें से संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाया गया था। राइट आंसर हो जाएगा किसे? तो सही उत्तर हो जाएगा प्रारंभिक गठन के अवसर पर संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा द्वारा निर्वाचित पांच सदस्यों को स्थायी सदस्य के रूप में बनाया गया। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है पांच सदस्यों को स्थायी सदस्य के रूप में जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को क्या कहा जाता है? पर्यावरण और विकास पर जो संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन लगता है उसे किस नाम से जानते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा पर्यावरण और विकास पर जो संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन होता है उसे अर्थ समिट या पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है?
दलबीर भंडारी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले कौन से भारतीय न्यायाधीश थे? दलबीर भंडारी जो हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले कौन से भारतीय न्यायाधीश हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा दलबीर भंडारी पांचवें न्यायाधीश हैं अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले। सही उत्तर हो जाएगा पांचवें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अप्रैल 2012 को किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया था? यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? 27 अप्रैल 2012 को किस अंतर्राष्ट्रीय, किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश चुना गया था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा Dalveer Bhandari ji, option number B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। दलबीर भंडारी जी को 27 अप्रैल 2012 को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया था। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न। अप्रैल 2012 को दलबीर भंडारी को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया था। ये तो क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूं। एक जीवित वस्तु पैदा हुई है संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में यह कथन किसने कहा था? संयुक्त राष्ट्र संघ का जब गठन हुआ था तो उसके लिए एक जीवित वस्तु पैदा हुई है, यह कथन किसने कहा था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सही उत्तर हो जाएगा विल्सन ने। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। विल्सन ने संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में यह बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन कब हुआ था? राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन कब हुआ था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो 18 अप्रैल 1946 को, 18 अप्रैल 1946 को जो है राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? सैन फ्रांसिस्को को सम्मेलन में उद्घाटन भाषा किस, सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में उद्घाटन भाषण किसने दिया था? जब सैन फ्रांसिस्को में उद्घाटन हुआ था तो उसमें उद्घाटन में भाषण किसने दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा हेनरी ट्रूमैन। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में उद्घाटन में भाषण जो है हेनरी ट्रूमैन ने दिया था। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान पर अंतिम स्वीकृति किस सम्मेलन से मिली थी? संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान पर अंतिम स्वीकृति किस सम्मेलन में मिली थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान पर अंतिम स्वीकृति मिली थी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है? सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन कब हुआ था? क्या उत्तर हो जाएगा? सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन जो है वो कब हुआ था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो 25 अप्रैल 1945 को, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। 25 अप्रैल 1945 को सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत कितने वर्षों के बाद सातवीं बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी अस्थायी सदस्य चुना गया? भारत कितने वर्षों के बाद में संयुक्त सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया? तो भारत 19 वर्षों के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है। 19 वर्षों बाद सातवीं बार अस्थायी सदस्य चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व व्यापार संगठन कब अस्तित्व में आया था? क्या उत्तर हो जाएगा? तो विश्व व्यापार संगठन जो है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को अस्तित्व में आया। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश कौन सा था? संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश कौन सा था? तो राइट आंसर हो जाएगा पोलैंड। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश पोलैंड था, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, महासभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव कब स्वीकार किया गया? महासभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव कब स्वीकार किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा महासभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव 3 नवंबर 1950 को स्वीकार किया गया। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, 3 नवंबर 1950 को स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आजकल संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग की सदस्यता के विस्तार की मांग की जा रही है? आजकल संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग की सदस्यता के विस्तार की मांग की जा रही है? तो सुरक्षा परिषद के, ऑप्शन नंबर सुरक्षा परिषद के विस्तार की मांग की जा रही है। राइट आंसर हो जाएगा सुरक्षा परिषद प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, पूर्वी तिमोर सितंबर 2002 में किस देश के साथ संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था? तो पूर्वी तिमोर स्विट्जरलैंड के साथ में 2002 में संयुक्त राष्ट्र संघ का अध्यक्ष सदस्य बना था, संघ का सदस्य बना था। ऑप्शन नंबर बी स्विट्जरलैंड सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र को किसके किससे वित्तीय सहायता प्राप्त होती है? तो संयुक्त राष्ट्र से जो भी सदस्य देश जुड़े हुए हैं, सदस्य राष्ट्र जुड़े हुए हैं, उनसे वित्तीय सहायता मिलती है। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस राष्ट्र को संयुक्त राष्ट्र उपनिवेशीकरण समिति का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र वी उपनिवेशीकरण समिति का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया था भारत के लिए। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए option number Bharat. Next question देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र चार्टर के किस अनुच्छेद में गैर सरकारी संगठन शब्दावली प्रयुक्त की गई है? संयुक्त राष्ट्र संघ के किस चार्टर में अनुच्छेद में गैर सरकारी संगठन शब्दावली प्रयुक्त की गई है? तो अनुच्छेद 71 में गैर सरकारी संगठन शब्दावली प्रयुक्त की गई है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नीला हेलमेट शब्द किसके लिए जुड़ा हुआ है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नीला हेलमेट शब्द जो है संयुक्त राष्ट्र शांति सेना को दर्शाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, 1965 ईस्वी के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय संयुक्त राष्ट्र संघ के जिस महासचिव की भूमिका सराहनीय रही उनका नाम क्या था? तो वो थे U Thant. Option number C इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, यू थॉन्ट की भूमिका सराहनीय रही। संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा पदासीन सेक्रेटरी जनरल एक हवाई हादसे में मारा गया था? संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा पदासीन सेक्रेटरी जनरल एक हवाई हादसे में मारा गया था? तो डैग हैमरशोल्ड इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, एक हवाई हमले में मारे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाले पहले भारतीय कौन थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाले पहले कौन थे? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो राइट आंसर है नगेंद्र सिंह प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है नगेंद्र सिंह प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, किस भारतीय ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश पद को सुशोभित कर देश का गौरव बढ़ाया? तो भारतीय न्यायालय में तो यहाँ पर Nagendra Singh, R S Pathak, B N Rao, ये सभी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश बनकर गौरवान्वित कर चुके हैं देश के लिए। सही उत्तर हो जाएगा ऑल ऑफ एबव प्रश्न का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? सही उत्तर क्या हो जाएगा? संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव ट्रिगवेली साहब थे। Option number Trygve Lie ji right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत ने कब से भागीदारी प्रारंभ की थी? तो भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में इसके गठन से ही जुड़ गया था। राइट आंसर है option number D. Next question देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ की अधिकृत भाषाओं की संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की अधिकृत भाषाएं छह हैं। सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन जिसका मुख्यालय जिनेवा में है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन जिसका मुख्यालय जिनेवा में है, 1919 में इसकी स्थापना हुई थी। सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सरप्राइज क्वेश्चन है, आपको बताना है विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहां पर है। वीडियो में पूछे गए जो भी क्वेश्चंस आपसे अगर कोई डाउटफुल होते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे रोज के वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चैनल पर पर डे वीडियो अपलोड होते हैं, आप अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। फ्री वीडियो है, आपके दोस्त जरूर देखेंगे। तो subscribe, like and share champions जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।